हलो डियर पेरेंट्स मेरा नाम डॉक्टर राहुल चौहान है मैं मनीपाल हॉस्पिटल में एज पेडियाटीशन की तौर पे काम कर रहा हूँ आज हम कुछ बात करेंगे टेमेटो फ्लू के बारे में बहुत बार बहुत सारे पेरेंट्स का एक कंसर्न था कि टेमेटो फ्लू क्या होता है जो आजकल बच्चों में बहुत देखने को मिल रहा है तो दिहान रखें टेमेटो फ्लू एक वाइरल इंफेक्शन है यह सबसे पहले के रला में डिटेक्ट हुआ था इसी साल में 2022 में इस लाइक एनी अधर वाइरल इंफेक्शन दर नेम टेमेटो हैस गिब है बट यस दिहान रखें यह बहुत ही कंटेजियस डिजीज है जो कि बच्चों में जल्दी से फैलती है और नॉर्मली ऐसा देखा गया है कि यह पांस साल या छे साल से छोटे बच्चों में बहुत अधिक देखने को मिलता है इसके लक्षन क्या हो सकते हैं फीवर आ सकता है इसका कोई specific treatment नहीं है simply हमें symptomatic treatment की तरफ जादा देना है कि बच्चे का हम hydration maintain रखें अगर बुखार उसे आता है तो उसे पैरसी टमूल की दवाई दें और बच्चे को कुछ समय के लिए isolation में रखें for a period of seven days के लिए जिससे कि यह दूसरे और बच्चों में ना फैले यह दिहान रखें कि यह एक अगर आप parents को दिहान हो तो एक बीच में बीमारी आया थी जिसको हम hand foot mouth disease के नाम से भी जानते हैं बहुत पार अभी recently बहुत सारे cases ऐसे देखने को मिले तो यह बड़े सारे experts की एक opinion है कि यह शायद जो tomato flu था यह उसी का एक variant है और एक viral infection है इसे आपको घबराना नहीं है self-limiting disease है जो नौर्मली 5-7 देज तक persist करती है अपने आप बच्चे इंप्रूब भी हो जाते हैं So that's the small message to all the parents if you have any further query you can contact us. Thank you.